हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel Mahan Sir में। और दोस्तों, हमने मुगल वंश को स्टार्ट किया था और मुगल वंश में हमने बाबर को पढ़ लिया था, हुमायूं को पढ़ लिया था। और हुमायूं को जब हमने पढ़ा था तो हमने उसमें यह भी पढ़ा था कि हुमायूं का जब शासन आता है ना, हुमायूं का जब शासन आता है दिल्ली पे, तो उसका दो चरणों में रहता है। एक तो आपका उसका रहता है पंद्रह सौ, पंद्रह सौ तीस से लेके पंद्रह सौ चालीस तक, और एक रहता है उसका पंद्रह सौ पचपन से लेके पंद्रह सौ छप्पन तक। तो पंद्रह सौ तीस से एक तो चालीस तक रहता है, तो चालीस से फिर पचपन तक कौन रहता है, मैंने आपको बताया था। पंद्रह सौ चालीस से पचपन तक आपका Suri vansh का शासन आता है, और ये बीच में आ जाता है क्योंकि ये जो हुमायूं होता है उसको पराजित कर देता है और हुमायूं अपनी जान बचाकर भाग जाता है। और बाद में फिर करीब पंद्रह साल बाद जब वापस लौट के आता है हुमायूं, तो फिर से इस Suri vansh को ख़त्म करता है और अपना खुद का वही मुगल वंश अपना स्टार्ट कर देता है, जो कि एक ही साल चलता है उसके टाइम पीरियड में। फिर उसके बाद उसका बेटा अकबर उस चीज़ को आगे तक लेके जाता है और एक ऐसा साम्राज्य खड़ा करता है जो भारत के इतिहास में ऐसा कोई साम्राज्य अभी तक, मतलब कोई भी मुस्लिम साम्राज्य ऐसा अभी तक नहीं हुआ था। तो ये हम पढ़ेंगे क्या आज Suri vansh को। Suri vansh भी आपका क्या है, एक मुस्लिम साम्राज्य ही होगा, लेकिन ये किसको हटा के आता है, ये मुगल वंश को हटाता है, मतलब कंप्लीटली नहीं हटा पाता है, बस उसके शासन को हटा देता है कुछ पल के लिए, कुछ समय के लिए। तो शुरू करते हैं Suri vansh. Suri vansh क्या है, इसके पहले आप इंपोर्टेंट राजा देख लीजिए क्या है इसके शासक। एक तो शेरशाह सूरी है, दूसरा जो है वो इस्लाम शाह सूरी है, और तीसरा जो इसका है वो है फिरोज शाह सूरी, और चौथा जो इम्पोर्टेंट शासक है सिकंदर शाह सूरी, और लास्ट आपका क्या है आदिल शाह सूरी। ये इसके पांच इंपोर्टेंट शासक हैं। लेकिन हमें जो इसमें पढ़ना है, हमें जो इसमें पढ़ना है वो शेर शाह के बारे में पढ़ना है, क्योंकि शेर शाह ने ही जो कुछ भी किया है इसमें किया है, बाकी तो ये नाम मात्र के केवल शासक रहे हैं। सिकंदर शाह सूरी को भी पढ़ेंगे क्योंकि इसने युद्ध किया था, आपका हुमायूं से युद्ध होता है, इसके दो युद्ध लड़े जाते हैं हुमायूं के साथ, तो उसको पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और आपको तो पता ही है हमारी पीडीएफ कितनी शानदार होती है, तो पीडीएफ के लिए आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाती है। तो स्टार्ट करते हैं शेरशाह सूरी से। तो देखिए दोस्तों, शेरशाह सूरी का जो टाइम पीरियड है वो पंद्रह सौ चालीस से लेके पैंतालीस तक है, ओनली पांच साल। पांच साल इसने ऐसा शासन किया पांच साल ऐसा शासन किया है कि कुछ इतिहासकार ये बोलते हैं कि जो काम शेरशाह सूरी ने पांच साल में किया वो काम पूरा का पूरा मुगल वंश इतने सारे साल तक शासन करके भी नहीं कर पाया। कितने सारे साल मतलब 1526 से लेके और आपका 1800 आपके बासठ तक आपका सत्तावन तक आपका शासन करता है आपका मुगल वंश। तो उतने में भी इसने जितना पांच साल में किया उतना उसने मतलब इतने वर्षों में भी नहीं कर पाया। तो आप समझ सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट आपका ये शासक रहा होगा। उन्होंने 250 साल प्लस शासन किया, फिर भी ऐसा शासन करने के बावजूद भी उतने इंपॉर्टेंट कार्य नहीं किए। तो शेरशाह का जो जन्म है उसको पढ़ लेते हैं कि इसका जन्म कहाँ हुआ था। तो शेरशाह का जो जन्म हुआ था वो चौदह सौ बहत्तर एडी में जौनपुर में हुआ था। कहाँ पे हुआ था दोस्तों? जौनपुर में हुआ था। और इसके बचपन का नाम जो था वो फरीद खां था। क्या नाम था इसके बचपन का? फरीद खां इसके बचपन का नाम होता है। लेकिन क्या होता है, इसने एक बार एक शेर को मार दिया था। एक शेर को मतलब जब ये बचपन में था, छोटा ही था, इसने शेर को कत्ल कर दिया था, शेर को मार गिराया। तो इसका नाम क्या पड़ा था? शेर खां नाम इसका पड़ा था। और ये शेर खां नाम ये इसकी उपाधि भी है, इसको शेर खां कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसने शेर को मार गिराया था। और ये नाम इसे बहार खां लोहानी ने दिया था। अभी आगे मैं बताऊंगा अभी आपको कि बहार खां लोहानी कौन थे ये। और इनके जो पिता थे उनका नाम हसन खां था। किनके पिता? शेरशाह सूरी के पिता हसन खां सासाराम बिहार के जमींदार थे। ये जो सासाराम जगह है एक बिहार में, वहां के ये जमींदार थे। तो और सूर वंश की जो स्थापना होती है, सूर वंश की स्थापना आपका कौन करता है? शेरशाह सूरी करता है। सड़सठ वर्ष की उम्र जब इसकी हो जाती है तब जाके ये शेर क्या कर पाता है, इस वंश की स्थापना करता है। और इस वंश की स्थापना कैसे करता है आप लोगों को मैं बताता हूँ। शेरशाह सूरी ने क्या किया था, बिहार के एक सूबेदार थे जिनका नाम था बहार खान लोहानी, उनको मार दिया था। और उनको मार के खुद को क्या किया था, सत्ता पे आया था। खुद को अपने आप को क्या किया था, उसने सूर वंश की स्थापना की थी। और ये सूर वंश की स्थापना तो हुमायूं को भगा के करता है, लेकिन ये बहार खान लोहानी को मार देता है फिलहाल तो। और सड़सठ वर्ष की उम्र में इसने, इसने क्या किया था, क्या बोलता हूं मैं, सूर वंश की स्थापना की थी। और बिहार के सूबेदार बहार खान लोहानी को इसने मार दिया था। ये बहार खान लोहानी मैंने इसमें ऐड क्यों किया है, क्योंकि ये जो बहार खान लोहानी है, शेर शाह क्या था, जलाल खां का संरक्षक था। जलाल खां कौन है? ये शेर बहार खान लोहानी का पुत्र जलाल खां जो था उसका संरक्षक आपका कौन था? ये शेरशाह था। और बहार खान लोहानी ने इसको इसलिए संरक्षक बना रखा था क्योंकि इसने शेर को मार गिराया था। इसकी बहादुर जो गिरी थी, एक तरीके से वीरता थी, उसको देख के बड़ा प्रभावित हुआ था बहार खान लोहानी। तो इसने अपना इसको संरक्षक बना लिया अपने बेटे के लिए। लेकिन बाद में होता क्या है, ये बहार खान लोहानी को भी मार देता है, जलाल संरक्षक को भी मार देता है और खुद क्या करता है, अपने आप को वहां का सूबेदार बनाता है और सूबेदार बनने के बाद आपका ये क्या करता है, सूर वंश की स्थापना करता है। और सूर वंश ये किससे स्थापना करता है, हुमायूं को भगा के दिल्ली से सूर वंश की स्थापना करता है। तो ये चीजें मिस मत करिएगा कि ये किसने क्या क्या किया। ये आपकी इसकी इमेज है, आप लोग देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे इसकी उपाधियों के बारे में देखते हैं कि इसकी क्या क्या उपाधियां हैं। तो इसकी उपाधि एक तो शेर खां है जो कि बहार खां लोहानी ने दी थी शेर को मारने पर। एक हजरत अली इसकी उपाधि है जिसे हजरत आला भी बोला गया है। हजरत अली इसकी उपाधि है, कहीं कहीं पे हजरत आला इसको मिलता है देखने को। तो ये इसकी क्या है, उपाधियां हैं। और ये इसकी जो उपाधि है पंद्रह सौ उनतीस में इसने ली थी। और कैसे नुसरत शाह जो बंगाल का शासक था उसको हराया था और तब जाके उसे ये हजरत अली या हजरत आला की उपाधि की पदवी मिली थी। फिर क्या हुआ, इसने शेर शाह की उपाधि भी इसको मिलती क्योंकि इसको शेर खां भी बोलते हैं, इसको शेर खान, शेर शाह, शेर खां दोनों ही बोलते हैं। शेर शाह की जो उपाधि मिली वो सुल्तानुल आदिल की उपाधि कहलाती है, इसको सुल्तानुल आदिल भी कहा जाता है। और ये पंद्रह सौ चौंसठ के पंद्रह सौ मतलब उनतालीस में जो युद्ध होता है चौसा का युद्ध, तो ये वहां से इसकी ये उपाधि मिलती है, क्या, शेर शाह। और ये शेर शाह की उपाधि पंद्रह सौ उनतालीस में हुमायूं को ये हरा देता है, इसलिए इसको ये उपाधि मिल जाती है। अब इसके कुछ प्रमुख युद्ध हैं, उनको देख लीजिए एक बार सरसरी नजर से। जैसे कि इसने चंदेरी का युद्ध लड़ा, चंदेरी का युद्ध इसने पंद्रह सौ अट्ठाईस में लड़ा। ये पंद्रह सौ अट्ठाईस में तो बाबर का शासन था, उसने चंदेरी का युद्ध लड़ा था। अरे ये मुगलों की तरफ से लड़ा था, बाबर के साथ में इसने लड़ा। मैंने आपको बताया था चंदेरी के युद्ध में बाबर के साथ आपका शेरशाह भी लड़ा था, लेकिन बाद में जो चंदेरी के बाद में आपका जो युद्ध होता है ना, घाघरा का युद्ध, उसमें ये इसके खिलाफ हो जाता है। उसमें नुसरत खां, महमूद लोदी और आपका क्या बोलता हूँ ये शेरशाह, ये तीनों उसके खिलाफ हो जाते हैं। लेकिन फिर भी बाबर नहीं हारता है, बाबर जीत जाता है। और इसका जो नेक्स्ट जो आपका इसका युद्ध होता है वो चुनार का किला होता है। इसने चुनार का किला आपका पंद्रह सौ तीस में जीता था। चुनार का किला जीता और जीत कर क्या किया था, वहां से लाल मलिका से विवाह किया था। वहां की एक मतलब महिला थी लाल मलिका, तो उनसे इसने क्या कर लिया था, विवाह किया था। किसने किया था, ये आपका शेरशाह सूरी ने किया था। तो आपको पता होनी चाहिए ये बातें। और चौसा का युद्ध जो पंद्रह सौ उनतालीस में हुमायूं को इसने हराया, अभी हमने बताया आप लोगों को, तो चौसा का युद्ध भी इसने लड़ा था। बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट युद्ध है क्योंकि यहीं से सूर्यवंश की स्थापना होती है। और पंद्रह सौ चालीस में ये क्या करता है, सूर्यवंश को हटा देता है, सूर मतलब सूर्यवंश की स्थापना करता है और हुमायूं को हटाता है और सूर्यवंश की क्या करता है, स्थापना करता है। मालवा का एक युद्ध इसने किया जो पंद्रह सौ बयालीस में इसने किया मालवा का युद्ध। और मालवा के युद्ध में इसने 1542 में मालवा के जो शासक थे उनको पराजित कर दिया था। फिर एक युद्ध होता है रायसीन का युद्ध, जिसको रायसीन आक्रमण भी बोले तो कुछ भी गलत नहीं होगा। ये 1543 में होता है और इसमें बड़ा ये छल करता है। जो पूरनमल होते हैं जिनके साथ ये युद्ध करता है, पूरनमल जाट, उनको धोखे से मार देता है। और ये पूरनमल जाट वो व्यक्ति होते हैं जिन्होंने बाबर से चंदेरी का किला जीत लिया था। बाबर से चंदेरी का किला इस पूरनमल जाट ने जीता था और इसी को ये धोखे से मार देता है। कौन? शेरशाह धोखे से मार देता है। और इसकी भी मृत्यु फिर इसी तरह से हो जाती है। किसकी? शेरशाह की भी, कि ये तोप चला रहा होता है और तोप में इसकी क्या होती है, गोला लगने से इसकी मृत्यु होती है। अभी आगे वो पॉइंट आएगा, आप लोगों को पता भी चलेगा। तो नेक्स्ट आपका क्या है, मारवाड़ का युद्ध, जो कि 1544 में हुआ और मालदेव को इसने हराया था। वहां के राजा, वहां के जो शासक थे, जो रूलर थे, मालदेव थे, तो उनको इसने हरा दिया था मारवाड़ के युद्ध में 1544 में। फिर एक इसका लास्ट युद्ध होता है कालिंजर का युद्ध। ये अंतिम युद्ध भी होता है। क्यों? क्योंकि इसने 1545 में ये युद्ध जब किया तो कीर्ति सिंह वहां के शासक थे कालिंजर के। कालिंजर पे जो शासन कर रहे थे कीर्ति सिंह थे, चंदेल शासक थे एक। और ये बांदा में ये कालिंजर जगह पड़ती है। कहाँ पे पड़ती है? बांदा, जो आपका यूपी का जो बांदा जिला है वहां पे ये कालिंजर है। और कालिंजर में इसकी मृत्यु हो जाती है। क्यों? उक्का तोप का गोला लगने से। उक्का एक तोप होती थी, तो ये तोप में गोला फिट कर रहा था और गोला जब ये फिट कर रहा था तो अचानक वो गोला फट जाता है और ये उस गोले के सामने आ जाता है। तो गोले का जो इसके मतलब ये गोला जब फटता है तो इसी को उड़ा ले जाता है और इस तरह से शेरशाह का अंत हो जाता है, शेरशाह की मृत्यु हो जाती है। और शेरशाह का जो मकबरा बना है वो सासाराम बिहार में बनाया गया है। ये आप लोग देख सकते हैं, ये क्या है, उसका मकबरा बनाया गया है। कहाँ पे? सासाराम बिहार में उसका मकबरा बनाया गया है। तो ये क्या था, मतलब किस तरह से इसकी अंत हुआ, कैसे इसने शासन किया और क्या-क्या इसके इम्पोर्टेंट युद्ध हैं, कैसे इसने हुमायूं को पराजित कर दिया था। और इसकी क्या देख लेते हैं, शेरशाह की आर्थिक नीतियां देख लेते हैं। आर्थिक नीतियां बोले तो इसने कुछ आर्थिक सुधार किए हैं, कुछ चीजें चलाई हैं, कुछ चीजें इसने खत्म भी की होंगी। तो इसने क्या किया था, भू राजस्व व्यवस्था जो होती है ना, जो बाद में अकबर संभालेंगे, अकबर मतलब जिसमें एक तरीके से इसको बहुत नेक्स्ट लेवल तक ले जाएंगे। तो ये भू राजस्व व्यवस्था, ये टोडरमल इसके मतलब वो होते हैं, एक तरीके से मैं क्या बोलूं, प्रमुख होते हैं। मतलब भू राजस्व व्यवस्था का जो अध्यक्ष होता है वो टोडरमल होता है। और इसने पैदावार के आधार पर 1/3 कर इसने लगाया था, उत्पादन के आधार पर इसने ये कर लगाया था। पैदावार बोले या उत्पादन बोले एक ही बात होता है। इसने पट्टा प्रथा को भी शुरू कराया था। पट्टा प्रथा लोगों को जमीन के टुकड़े देना, लोगों को जमीन देना, किसानों को पट्टे देना, जो कमजोर हैं, जिनके पास खेती नहीं है, उनको जमीनें देता था। तो ये पट्टा व्यवस्था भी इसने शुरू की थी। और इसी व्यवस्था को क्या बोला गया था दोस्तों, कबूलियत बोला गया था। क्या बोला गया था? कबूलियत नामक की व्यवस्था ये इसी ने चलाई थी। आप कबूलियत बोलें या पट्टा बोलें तो ये सेम टू सेम होता है। और इस पट्टा का जो अधिकारी होता था ना, वो आपका पटवारी कहलाता था। क्या कहलाता था? पटवारी। ये पटवारी सेम टू सेम जो आज का वर्तमान का लेखपाल होता है वही आपका क्या होता है, पटवारी होता है। तो आपको ये बात पता होनी चाहिए कि पटवारी कौन होता है। तो पटवारी लेखपाल को ही कहते हैं। पहले उसका नाम पटवारी था, अब ये चेंज हो गया है तो इसको लेखपाल बोलते हैं। इसने गजे सिकंदरी चलाया था, क्योंकि पटवारी था, लेखपाल था इसके पास, तो लेखपाल को क्या है, गज चाहिए, एक पैमाना चाहिए, एक मेजरमेंट चाहिए, तो इसने गजे सिकंदरी। और ये गजे सिकंदरी इसने किससे लिया था? ये आपने देखा होगा जब दिल्ली सल्तनत पे हम पढ़ रहे थे लोधी वंश को, तो एक शासक आया था सिकंदर शाह, सिकंदर लोधी करके एक शासक आता है, और उस सिकंदर लोधी को ये क्या करता है, सिकंदर लोधी ने ये क्या किया था, ये गजे सिकंदरी चलाया था। उसी गजे सिकंदरी को ये अपना लेता है कौन, शेरशाह सूरी। तो आप लोगों को पता होना चाहिए शेरशाह सूरी ने जो पैमाना अपनाया था वो गजे सिकंदरी था। और ये क्यों, इसके पीछे एक लॉजिक भी है दोस्तों, क्यों इसने इसको अपनाया था। ये चाहता तो किसी और के भी अपना सकता था, ये चाहता तो किसी और का भी अपना सकता था, लेकिन इसने क्या है आपका इसी को अपनाया। तो इसने ये इसलिए अपनाया क्योंकि ये भी एक अफगान वंश था। कौन सा आपका जो शेरशाह, और ये भी आपका क्या थे, जो लोधी थे वो भी आपके क्या थे, अफगानी थे। तो ये बत्तीस उनतालीस अंगुल या फिर बत्तीस इंच का होता था। तो ये आपको याद रखना है। सन की डंडी का इसने प्रयोग किया, जमीन को नापने में इसने सन की डंडी का भी प्रयोग किया। और इसने एक रोहतासगढ़ का किला या उसको भी निर्माण कराया था। रोहतासगढ़ के किले को इसने क्या कराया था, निर्माण कराया था। और इसने क्या किया था, मुद्रा व्यवस्था भी चलाई थी। मुद्रा व्यवस्था में इसने क्या किया था, जो पुराने सिक्के थे, जो पुराने सिक्के थे इसने उनको बंद करा दिया, उनको हटाया, और वहां पे शुद्ध चांदी का सिक्का जिसको रुपया बोला गया, शुद्ध चांदी का रुपया चलाया, जो कि वर्तमान का जो रुपया है वो इसी से लिया गया है। जो शेरशाह ने रुपये चलाए थे, सिक्के चलाए थे, उन्हीं के आधार पे आपका क्या है, वर्तमान में जो रुपया है, जो रुपया प्रणाली है, वो वहीं से ली गई है। और ये एक सौ अस्सी ग्रेन का होता था। कितने का होता था? एक सौ अस्सी ग्रेन का। इसने तांबे का दाम भी चलाया है, जो कि आपका तीन सौ अस्सी ग्राम का ग्रेन, ग्रेन का होता था। तो ये सारी व्यवस्थाएं इसने चलाई थी। अब देखिए इसने क्या क्या चलाया था। जैसे सड़कें आजम को बनवाया था। सड़कें आजम को क्या बोला जाता था, ग्रैंड ट्रंक रोड, जो आपने सुना है ना, ग्रैंड ट्रंक रोड, जिसको जीटी रोड बोलते हैं। ये क्या होती थी, सड़कें आजम। इसको ये नाम जो दिया था जीटी रोड, ये ओकलैंड ने दिया था। जो ओकलैंड एक मतलब एक अंग्रेज अधिकारी था, जो कि उस टाइम पे सड़कों का क्या कर रहा था, वही कर रहा था एक तरीके से। जो सड़कें बन रही थी ना, तो उन सड़कों के बनवाने में ऐसा तो नहीं शेरशाह वहां पे जो बनवाता था, लोगों को लगा रखा था। तो उसमें जो ओकलैंड है, एक व्यक्ति आता है बाद में, ओकलैंड जो अंग्रेज होता है ना, ये तो अभी तो नहीं आएगा ना, ये बाद में आता है। तो अंग्रेज ने क्या किया था, इसको नाम दिया था GT road, grand trunk road. तो अगर आपसे पूछा जाए जीटी रोड का निर्माण किसने कराया, तो आपका इसी ने कराया है। किसने कराया है आपका, शेरशाह सूरी ने। इसने डाक व्यवस्था को भी चलाया था, इसको डाक व्यवस्था का जनक भी बोला जाता है। और प्रमुख कौन था? हेमू। इसी की गुप्तचर प्रणाली भी थी जिसमें भी प्रमुख आपका हेमू है। ये हेमू कौन है? हेमू ये वही है जो अंतिम हिंदू शासक होता होगा, दिल्ली पे अंतिम हिंदू शासक होगा, जो आपका क्या करेगा, उस पर राज करेगा और उसको अकबर के साथ युद्ध करना पड़ेगा। पानीपत का शायद बोलूं तो मैं क्या बोलूं, द्वितीय युद्ध होता है पानीपत का, जिसमें अकबर उसको हरा देता है, बैरम खां उसको क्या कर देता है, मार देता है। उसकी आंख में तीर लगने की वजह से क्या है, हेमू गिर जाता है, उसको बैरम खां उसे मार देता है। तो वहां पे फिर से क्या होता है, मुगल वंश स्टार्ट होता है। आगे वाला, आगे का जो क्लास है, आगे की जो क्लास है, हम वहीं से स्टार्ट करने वाले हैं, हेमू से ही। तो शेरशाह के काल में क्या होता है, शेरशाह के काल में एक व्यक्ति होते हैं मलिक मोहम्मद जायसी, जिन्होंने एक रचना लिखी है पद्मावत रचना, और ये 1940 में लिखी है। कब लिखी है? 1940 में एक रचना लिखी है पद्मावत, जिसमें आपकी वही कहानी है रानी पद्मावती, जो कि अलाउद्दीन खिलजी के साथ उनका लफड़ा होता है। लफड़ा क्या, रतन सिंह को वो मार देता है और चित्तौड़ पे क्या करता है, आक्रमण करता है। तो रानी पद्मिनी जो होती हैं वो जौहर कर लेती हैं। ये सारी कहानी पद्मावत ग्रंथ में दी गई है और इसी पद्मावत ग्रंथ को मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखा है, जो कि 1540 में लिखा गया था। और जो चित्तौड़ का आक्रमण हुआ था वो 1303 में हुआ था दोस्तों। तो ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए थी। अब क्या होता है, इसने सेना में क्या किया था, सेना में इसने घोड़ा दागने और सैनिकों का हुलिया लिखना शुरू किया था, जो अलाउद्दीन खिलजी ने कराया था वही सेम चीज इसने कराई थी। और इसकी प्रशासन व्यवस्था मैंने दे, दे, देखी है दोस्तों, तो वो जो प्रशासन व्यवस्था है वो सेम टू सेम आपकी जो दिल्ली सल्तनत में थी, बिल्कुल हूबहू उसको नकल कर लिया है इसने। वही बरीद मुमालिक, वही आपका सैन्य का जो क्या बोलता हूँ दीवान अर्ज, तो वही सारे के सारे पद इसके, वजीर के पद, वही सारे के सारे इसके पद होते हैं। तो वो आप जो मतलब वहां पे चल रहा था वही आपका यहाँ पे चल रहा था, तो मैंने इसलिए उसको यहाँ पे नहीं किया है, क्योंकि सारी चीजें सेम थी, जो चीजें अलग थी वो मैं लिख के ले आया हूँ। तो आगे देखिए, आगे इसने क्या किया है, आगे इसके कुछ उत्तराधिकारी आते हैं, उनके बारे में देख लीजिए। उत्तराधिकारी इसके कौन आते हैं, जैसे कि एक उत्तराधिकारी इसका जलाल खां आता है। अब ये जलाल खां जो है, इसी इसकी जो उपाधि है वो इस्लाम शाह है। मैंने अभी पढ़ाया था इस्लाम शाह के बारे में, मतलब इसके शासक होता है इस्लाम शाह। तो इस्लाम शाह की जो है ये उपाधि है, नाम तो उसका जलाल खां होता है, इस्लाम शाह सूरी उसका नाम मैंने रख दिया था वहां पे। और ये 1545 से लेके आपका तिरपन तक शासन करता है, यानी कि लगभग आठ साल का इसका शासन होता है। आठ साल से कुछ प्लस का रहता है, लगभग लगभग ये चौवन के आसपास तक शासन करता है। मतलब चौवन तो नहीं करता है, लेकिन उसके आसपास तक चौवन स्टार्ट होने वाला होता है, तब तक ये शासन करता है। उसके बाद इसका बेटा आता है इस्लाम शाह का पुत्र आपका आता है फिरोज खां। फिर एक और व्यक्ति आते हैं सिकंदर शाह सूरी, जिनका वास्तविक नाम क्या होता है, अहमद खां। इनका वास्तविक और रियल नाम होता है अहमद खां। तो सिकंदर शाह सूरी का एक युद्ध होता है मच्छीवाड़ा का युद्ध, जो आपका 12 मई 12 मई 1555 को होता है और हुमायूं इसमें क्या करता है, जीत जाता है। फिर एक और युद्ध होता है इसका, सरहिंद का युद्ध, ये भी 22 जून 1955 को होता है और हुमायूं इसमें जीत जाता है। और हुमायूं जब इसको जीतता है तो क्या होता है, दोबारा दिल्ली की गद्दी पर हुमायूं बैठता है। और दोबारा दिल्ली की गद्दी पर हुमायूं अगर बैठता है तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि पुनः मुगल वंश क्या होता है, एक तरीके से आ जाता है, पुनः मुगल साम्राज्य का शासन होता है। तो आप लोगों को ये सारी बातें समझ में आई होंगी। एक एक चीज़ को मैंने बड़े अच्छे से आप लोगों को समझाने की कोशिश की है कि कौन कैसे क्या चीज़ कहाँ पे लिंक है, तो सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हैं। तो, तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Mahan Sir को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप हमारा ये Telegram Channel Mahan Sir को ज्वाइन कर लें। बिल्कुल फ्री पीडीएफ आप लोगों को मिल रही है। हो सकता है बाद में इसका आपको कुछ चार्ज भी करना पड़े, लेकिन अभी आप लोगों को क्या है, फ्री में मिल रही है तो फ्री में इसको ले लीजिए। और वीडियो पे कमेंट जरूर किया करेंगे कि वीडियो आपको कैसी लगती है, क्योंकि कमेंट मुझे बहुत अच्छे लगते हैं पढ़ने में। मुझे मतलब बड़ा अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट करते हैं कि सर अच्छा पढ़ा रहे हैं, बहुत मतलब जो भी आप बोलते हैं उसमें मुझे अच्छा लगता है और बड़ा ही अच्छा फील होता है। तो फिर मिलते हैं किसी ऐसी ही क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।